तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के उर्दू का चैप्टर नंबर 28 कंप्लीट करने वाले हैं, जिसका नाम है Mai university me। Mai university me कौन है यूनिवर्सिटी में? तो Ehsan danish. यानी कि ये जो चैप्टर है ये एक Khudnawisht है। देखिए, हो सकता है कि आप लोग इस चैप्टर को पहले से पढ़ चुके हों, यानी कि बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा है कि मैम हम लोग तो पहले आपके पिछले साल वाला वीडियो देखकर सारा चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं, उसके बाद से अभी जो लेटेस्ट 2025 के एग्ज़ाम के लिए आप पढ़ा रही हैं उसको भी हम लोग पढ़ रहे हैं। तो बहुत ही अच्छी बात है, वेल डन। इससे पता चल रहा है कि आप अपने पढ़ाई के प्रति कितना एक्साइटेड हैं, कितने मोटिवेटेड हैं, ठीक है। लेकिन अभी जो वीडियो अपलोड हो रहा है करंट में, यानी कि जो लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो रहा है 2025 के एग्जाम के लिए, इसको भी देखना मत भूलिएगा। एक भी वीडियो आप लोगों को मिस नहीं करना है, भले ही आप पहले से ही चैप्टर कंप्लीट ही क्यों ना कर रखे हों, क्योंकि ये नया लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो रहा है 2025 के एग्जाम के लिए, स्पेशली आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है। और जो नया लेटेस्ट होता है वो नया ही होता है, उसमें पिछले अनुभव भी शामिल होते हैं। अभी जो लेटेस्ट पढ़ाया जा रहा है इससे फ़ायदा क्या होगा? देखिए, नया और लेटेस्ट वीडियो देखने से फ़ायदा ये होता है कि उसमें आपको पता चलता है पिछला अनुभव, यानी कि कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ये मैं आप लोगों को बताते चलती हूँ। कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ये भी मैं आप लोगों को बताते चलती हूँ। तो ये चीज़ आप लोगों के माइंड में फिट होते चलती है कि हाँ, यहाँ यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आप लोग अपने माइंड में पॉइंट आउट करते चलते हैं, ठीक है। तो ये फ़ायदा होता है लेटेस्ट वीडियो देखने से। तो देखिए, जैसा कि मैं बता रही थी कि ये चैप्टर एक Khudnawisht है और आप लोग पहले से हो सकता है कि पढ़ रखे हों, तो आप लोग जानते हैं होंगे कि Khudnawisht किसे कहते हैं। अगर आप लोग जानते हैं कि Khudnawisht किसे कहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। अब मैं यहाँ पर बताती हूँ कि आखिर Khudnawisht कहते किसे हैं। देखिए, ये चैप्टर एक Khudnawisht है। Khudnawisht को हिंदी में कहा जाता है आत्मकथा और इंग्लिश में कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। आत्मकथा, Khudnawisht, ऑटोबायोग्राफी, नाम से क्या लग रहा है? Khudnawisht का मतलब खुद के बारे में, राइटर खुद ही के बारे में लिख कर बताए, अपनी ही पास्ट लाइफ के बारे में, अपनी ही ज़िंदगी के बारे में, अपनी जीवनी लिख कर बता दे, तो उसी को कहा जाता है Khudnawisht. आत्मकथा यानी कि आत्म, अपनी कथा लिख कर बयान कर देना है, क्या कहलाता है? आत्मकथा, ऑटोबायोग्राफी। तो उसी तरीके से ये भी क्या है, एक आत्मकथा है, यानी कि Khudnawisht है। और ये किसका Khudnawisht है? तो Ehsan danish का Khudnawisht है। यानी कि Ehsan danish जो कि एक बहुत बड़े राइटर हैं, लेखक हैं, इन्होंने अपने ऊपर कथा लिखी, यानी कि अपने ऊपर खुद की जीवनी इन्होंने लिखी, यानी कि अपनी कथा लिख कर बताई, जिसको क्या कहा गया? आत्मकथा, यानी कि Khudnawisht. तो उस Khudnawisht का नाम क्या है? Mai university me। Mai university me ये किसका Khudnawisht है? तो Ehsan danish का Khudnawisht है। इन्होंने बताया है कि जब ये यूनिवर्सिटी में थे तो उस वक्त इनके साथ क्या क्या हुआ, पूरी कथा, यूनिवर्सिटी की कथा लिख कर इसमें बताए हैं, यानी कि इन्होंने खुद की कथा लिखी है, खुद के बारे में लिख कर बयान किए हैं। तो ये एक क्या है? Khudnawisht है, ठीक है। तो ये Khudnawisht यानी कि पूरी कहानी क्या है, यूनिवर्सिटी में एहसान दानी के, Ehsan danish के साथ क्या क्या हुआ, पूरी कहानी आप लोगों को मैं बताऊंगी। बहुत इंटरेस्टिंग ये चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी भी है, ठीक है। वो शेर नहीं है कि कदम थक जाए पर इरादे थकने मत देना, मंजिल की राह से खुद को भटकने मत देना। तो कुछ इसी तरह का शायरी जो है ना इन पर सूट करता है। यूनिवर्सिटी में काफ़ी मेहनत किए थे और किस तरह से मतलब कि इनकी धमाकेदार एंट्री हुई यूनिवर्सिटी में कुछ सालों के बाद, ये हर एक चीज़ आप लोगों को पता चलेगा। लेकिन चलिए सबसे पहले Ehsan danish के बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले Ehsan danish का जो रियल नेम है, असल नाम, वो है एहसानुल हक। याद रखिएगा, भले ही Ehsan danish के नाम से मशहूर हैं, लेकिन उनका रियल नेम क्या है? एहसानुल हक। और इनका तखल्लुस है दानिश, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते हैं, ख़ास नाम, वो है दानिश। तो इनके नाम के स्टार्टिंग में है एहसान और तखल्लुस है दानिश, तो एहसान प्लस दानिश, Ehsan danish के नाम से मशहूर हो गए। रियल नेम क्या है? एहसानुल हक। ठीक है, वालिद का नाम है काजी दानिश अली, जो कि मेरठ से कांधला, मेरठ को तर्क वतन करके कांधला आए थे। यानी कि मेरठ से आप यूँ कह सकते हैं हिजरत करके मेरठ को छोड़ करके कांधला चले आए और कांधला में ही आकर बस गए। तो इनके वालिद का नाम क्या था? काजी दानिश अली। और जब ये कांधला में आ गए, यानी कि मेरठ को छोड़ करके कांधला में आ गए और कांधला में ही रहने लगे, तो कांधला में ही Ehsan danish की पैदाइश हुई थी 1914 ईस्वी में। कांधला क्या था? Ehsan danish का नानीहाल था, याद रखिएगा। तो Ehsan danish की पैदाइश 1914 ईस्वी में कांधला, जो कि उनका नानीहाल था, वहाँ पर हुई। ठीक है, तालीम की अगर बात की जाए तो ये फोर्थ क्लास तक ही पढ़े थे, यानी कि चौथी दर्जे तक। क्यों क्यों ये फोर्थ क्लास तक ही पढ़े थे? इस वजह से क्योंकि इनके पास पैसों की कमी थी, मतलब आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। आप यूँ कह सकते हैं कि मतलब ये चाहते थे, इनकी ख्वाहिश थी, इनका लक्ष्य था कि हमारे नाम पर एक लाइब्रेरी खुले। ठीक है, ये अपने नाम पर लाइब्रेरी खोलना चाहते थे, लेकिन इनके और इनके लक्ष्य के बीच जो सबसे बड़ी रुकावट आ रही थी वो थी गरीबी। ठीक है, तो आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, आप यूँ कह सकते हैं गरीबी ही सबसे बड़ी रुकावट आ रही थी इनके लक्ष्य के बीच में। तो इस वजह से ये फोर्थ क्लास तक ही पढ़ पाए थे। लेकिन आगे ट्विस्ट है, आगे देखिए क्या होता है। अरबी व फ़ारसी की तालीम जो है ना, इन्होंने हासिल की थी हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से। अरबी और फ़ारसी की तालीम किससे हासिल किए थे? तो हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से। और गुर्बत की वजह से कम उम्री में ही ठेकेदार के पास मजदूरी करने पर ये मजबूर हो चुके थे। यानी कि जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि Ehsan danish मतलब इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, गरीब थे और गरीबी ही इनके लक्ष्य के बीच सबसे बड़ी रुकावट आ रही थी और इसी वजह से ये फोर्थ क्लास तक ही पढ़े थे। अब गुर्बत की वजह से ये कम उम्री में ही, इनकी कम ही उम्र थी, तभी से ये ठेकेदार के पास मजदूरी करने पर मजबूर हो गए, जाकर मजदूरी किया करते थे ठेकेदार के पास। ठीक है, उस्ताद काजी मोहम्मद ज़की के कुतुब खाने से किताब लाकर वालिद को पढ़कर सुनाते। देखिए, जब ये मजदूरी करने के लिए जाते थे ना ठेकेदार के पास, तो वहाँ पर मजदूरी किया करते थे और जो कुछ समय मिलता था ना उसमें ये पढ़ाई करते थे। भले ही गरीबी थी इनके लक्ष्य के बीच सबसे बड़ी रुकावट, ठीक है, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, पैसों की कमी थी, ठीक है, गरीब थे ये, लेकिन ये पढ़ना चाहते थे, पढ़कर अपने लक्ष्य को हासिल करना चाहते थे, ठीक है। तो भले ही ये काम करते थे, मजदूरी का काम करते थे, लेकिन जो कुछ भी समय मिलता था ना तो ये पढ़ाई किया करते थे। ये होता है शौक़, ये होता है पढ़ाई का जुनून, ठीक है, जो कि Ehsan danish के अंदर थी। वो पढ़ाई करते थे, जो कुछ भी समय मिलता था। उसके बाद से क्या हुआ, उस इनके उस्ताद थे काजी दानिश अली, तो उस्ताद काजी दानिश अली के कुतुब खाने से यानी कि लाइब्रेरी से ये किताबें लाकर अपने वालिद को पढ़कर सुनाते थे। वालिद और उनके कुछ दोस्त भी रहते थे, वो सामने बैठते थे और Ehsan danish पढ़कर सुनाते थे अपने वालिद को, और उनके दोस्त भी रहते थे तो सुना करते थे। तो इस तरह से शौक़ थी इनकी। कांधला में कुछ दिन ये मजदूरी किए थे और फिर लाहौर आकर ईंट ढूंढने का काम करने लगे। यानी कि Ehsan danish जो है ना कांधला में कुछ दिनों तक मजदूरी किए, उसके बाद से लाहौर आ गए और लाहौर आकर ईंट धोने का भी ये काम किए थे और जो कुछ भी समय मिलता ये पढ़ाई किया करते थे। मतलब ये पढ़ाई को छूटने नहीं दिए। ऐसा होता है ना कि कुछ लोग सोचते हैं कि हम, मैं शुरुआत से ही ज़िम्मेदार हो गया हूँ, बचपन से ही मुझे ज़िम्मेदारी मिल गई है, ठीक है, कमाने का, तो छोड़ो अब पढ़ाई क्या करेंगे। ये एक बहाना होता है। अगर आपको सच में पढ़ने का शौक़ है ना तो ज़िम्मा ज़िम्मेदारी कितनी भी बड़ी क्यों ना हो आपके ऊपर, आप समय निकाल कर पढ़ेंगे ज़रूर, ठीक है। तो उस तरीके से Ehsan danish के अंदर था, मतलब कि भले ही कम उम्री में ही ये मज़दूरी का काम करने लगे थे, ज़िम्मेदारियाँ थीं, ठीक है, कमाने की ज़िम्मेदारी, ठीक है, लेकिन लेकिन ये अपनी पढ़ाई को नहीं छोड़ते थे, पढ़ाई इनकी कंटिन्यूअस चलती रहती थी, ठीक है। उसके बाद से देखिए ये हर अपनी ज़िंदगी में सारा काम किए थे, रंगसाजी, दफ्तर की चौकीदारी, फसल की कटाई, बागबानी और कुतुब फरोशी वगैरह वगैरह, ये सारे काम जो है ना Ehsan danish अपने ज़िंदगी में किए थे और साथ साथ पढ़ाई भी करते थे। और यही उनका शौक़ यानी कि पढ़ाई का जो जुनून था उन्हें सफल बनाया। वो एक दिन अपने लक्ष्य को अचीव कर पाए, यानी कि लाहौर आकर उन्होंने एक मोहल्ला में अपना एक ज़ाती कुतुब खाना यानी कि लाइब्रेरी खोल दिया अपने नाम से। इनका यही शौक़ था, इनका यही लक्ष्य था कि मैं अपने नाम के अपने नाम से एक लाइब्रेरी खोलूँ। तो इन्होंने लाहौर में आकर एक मोहल्ला में ज़ाती कुतुब खाना यानी कि लाइब्रेरी खोला दानिश के नाम से। सोचिए, अपने नाम पर ही इन्होंने लाइब्रेरी खोल लिया, अपने लक्ष्य को पा लिया। भले ही ये काम करते थे, बहुत ज़्यादा काम किए थे, मजदूरी का काम, अलग अलग टाइप का काम, रंगसाजी, दफ्तर की चौकीदारी, फसल की कटाई, बागबानी वगैरह, ये सारा काम किए थे, लेकिन साथ में पढ़ाई करने का जुनून था और यही जुनून इनको जो है ना सक्सेस बना दिया, ठीक है। और ये अपने नाम पर लाइब्रेरी खोले। उसके बाद से इनके जो दोस्त थे तौकीर ताहिर, याद रखिएगा, Ehsan danish के दोस्त तौकीर ताहिर के हौसला अफजाई पर पहली मर्तबा मुशायरा पढ़े थे। यहाँ पर ज़रा आप लोग ध्यान दीजिएगा, इनके जो दोस्त थे तौकीर ताहिर, ये Ehsan danish का हौसला बढ़ाएं और कहें कि तुम मुशायरा वगैरह भी पढ़ो, तो मुशायरा पहली मर्तबा ये अपने दोस्त के हौसला अफजाई पर मुशायरा पढ़े थे और नज़्म के शायर के तौर पर ये मशहूर है। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये शेर और शायरी करने के लिए इन्हें कौन मोटिवेट किया था? तो उस्ताद काजी मोहम्मद ज़की जो थे ना, Ehsan danish को शेर व शायरी करने के लिए मोटिवेट किए थे। लेकिन मुशायरा पढ़ने के लिए इनकी हौसला अफजाई किसने की? तो इनके दोस्त तौकीर ताहिर ने, ठीक है। और Ehsan danish जो है ना वो नज़्म के शायर के तौर पर मशहूर हुए, यानी कि ये नज़्म के शायर, यानी कि नज़्म लिखने की वजह से ये काफ़ी इनको शोहरत मिली, नज़्म के शायर के तौर पर इनको शोहरत मिली, काफ़ी मशहूर हुए, फेमस हुए, ठीक है। और इनका इंतकाल हो गया था मार्च उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी, उन्नीस सौ अट्ठासी नहीं, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को लाहौर में, ठीक है। तो Ehsan danish का इंतकाल कब हुआ? मार्च उन्नीस सौ बयासी ईस्वी लाहौर में। आगे बढ़ते हैं, इनके कुछ तसानीफ़ यानी कि क्रिएशन का भी नाम दिया गया है, ठीक है। इनके कुछ क्रिएशन जो इन्होंने लिखा है, जैसे कि हदीस अदब, दर्द ज़िंदगी, जहान दानिश, जहान दिगर, ठीक है, जंजीर बहारा वगैरह वगैरह, ये सारे इनका क्रिएशन है, खुद का लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर एक्स्ट्रा की पॉइंट मैं लिख दी हूँ, पहली Khudnawisht, यानी कि Khudnawisht तो आप लोग समझ गए, आत्मकथा हिंदी में कहते हैं और उर्दू में, उर्दू में तो Khudnawisht कहा जाता है और इंग्लिश में क्या कहते हैं, ऑटोबायोग्राफी, ठीक है। तो Khudnawisht ये चैप्टर तो है, Mai university me क्या है, Khudnawisht है। लेकिन अगर क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछ दे कि पहली Khudnawisht का नाम क्या है, तो आप लोग क्या बताएंगे? पहली Khudnawisht का नाम है काला पानी। इसको लिखा है मौलाना जाफ़र थानेसरी ने और इस पहली Khudnawisht को यानी कि काला पानी, इस Khudnawisht को शाये किया गया, प्रकाशित किया गया उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हालांकि इसका पीडीएफ भी Telegram पर अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो पीडीएफ के लिए टेंशन नहीं लीजिए, पीडीएफ तो अपलोड कर दिया जाएगा। Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, ठीक है। तो वहाँ से जुड़कर आप लोग पीडीएफ भी ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो अब चलिए मैं आप लोगों को Ehsan danish का ये जो Khudnawisht है Mai university me, इसको कहानी के तौर पर समझते हैं। है तो ये Khudnawisht, लेकिन कहानी के तौर पर समझेंगे ताकि आसानी से समझ में आ जाए। और मैं कोशिश करूँगी कम समय में पूरी कहानी आप लोगों को शॉर्टकट में ही बता दूँ, ठीक है। तो देखिए, कहानी की शुरुआत होती है Ehsan danish से ही, ठीक है। Ehsan danish खुद इस Khudnawisht में है, यानी कि इस Khudnawisht के जो मेन कैरेक्टर हैं, मरकज़ी किरदार, वो है Ehsan danish, ठीक है। Ehsan danish मैं स्टार्टिंग में ही लिख दी हूँ, पहला किरदार Ehsan danish. उसके बाद से और भी इसमें कैरेक्टर हैं, ठीक है, और भी किरदार है, जैसे कि रत्ता है, बुद्धू मिस्त्री है, और उसके बाद से मुंशी का लड़का है। मैं जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती चली जाएगी वैसे वैसे ये नाम आते जाएंगे धीरे धीरे। तो देखिए, कहानी की शुरुआत होती है Ehsan danish से। ये जा रहे होते हैं Ehsan danish, तो रास्ते में बुद्धू मिस्त्री मिल जाते हैं। बुद्धू मिस्त्री जो है ना Ehsan danish से पूछते हैं, क्यों भाई क्या हाल है, आजकल कहीं काम कर रहे हो कि नहीं, कहाँ लगे हुए हो, कहाँ काम कर रहे हो?
तो Ehsan danish बोलते हैं कि नहीं, आज मैं कहाँ कहीं लगा हुआ हूँ, ठीक है, कहीं काम ही नहीं मिल रहा है, आजकल कहाँ कहीं काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो बुद्धू मिस्त्री Ehsan danish की ये बात सुनकर कहते हैं कि रेहट पर मज़दूर की ज़रूरत है, यानी कि यूनिवर्सिटी में। ये कौन सी यूनिवर्सिटी की बात है? तो लाहौर यूनिवर्सिटी, याद रखिएगा, ये लाहौर यूनिवर्सिटी की कहानी है, ठीक है। तो बुद्धू मिस्त्री क्या कहते हैं कि यूनिवर्सिटी में रेहट पर मज़दूर की ज़रूरत है, बारह आने मिलेंगे, कहो तो तुमको लगवा दूँ, तुम काम करना चाहोगे? तो यहाँ पर Ehsan danish सोचते हैं कि रेहट पर मज़दूर की ज़रूरत, इनको लगता है रेहट का मतलब गाय भैंस चराने वाली कोई जगह, ठीक है। तो ये क्या सोचते हैं, तब तो ये मेरे को बहुत ही ज़्यादा आसान काम मिल गया, आराम से जाऊंगा और गाय भैंस को छोड़ दूंगा, वो चरती रहेंगी और मैं आराम से पढ़ता रहूँगा। रेहट का मतलब क्या, गाय भैंस चराने वाली जगह ही ना, मैं ले जाकर छोड़ दूंगा, गाय भैंस को चरती रहेंगी और मैं पढ़ता रहूँगा। वाह, कितना आसान काम मिल गया, मेहनत वाला तो काम है नहीं। तो ये सोचकर जो है ना Ehsan danish बुद्धू मिस्त्री से कहते हैं कि हाँ ठीक है, मैं काम करने के लिए तैयार हूँ, आ जाऊँगा, ठीक है, रेहट पर ही ना काम करना है, मैं आ जाऊँगा। तो बुद्धू मिस्त्री कहते हैं कि देखो एक बार फिर से सोच लो, एक बार हाँ करने के बाद दोबारा मुकरना मत, नहीं तो मैं दूसरे मजदूर को रख लूँगा, दूसरे को रख लूँगा। तो Ehsan danish कहते हैं नहीं नहीं नहीं, एकदम डन मारिए मुझको, मैं बिल्कुल काम करने के लिए तैयार हूँ, कल से कब से आऊँ मैं? तो बुद्धू मिस्त्री कहते हैं कि ठीक है, तुम कल यहीं पर मुझको मेरा इंतज़ार करना और मैं तुमको साथ में यूनिवर्सिटी में लेकर चलूँगा, ठीक है। तो Ehsan danish बोले ठीक है, मैं कल तैयार रहूँगा, बारह आने मिल जाएंगे, इतना आसान काम है, ज़्यादा मेहनत वाला तो काम नहीं है, चलिए ठीक है। उसके बाद से बुद्धू मिस्त्री चले जाते हैं और एहसा-, Ehsan danish जहाँ जा रहे होते हैं वो भी चले जाते हैं। अगले दिन Ehsan danish उसी जगह पर इंतज़ार करते हैं बुद्धू मिस्त्री की। बुद्धू मिस्त्री आते हैं और Ehsan danish को लेकर जाते हैं यूनिवर्सिटी पे, यूनिवर्सिटी में लेकर जाते हैं जहाँ पर रेहट पर मजदूर की ज़रूरत थी। तो जब यूनिवर्सिटी में लेकर जाते हैं और एंट्री करते हैं Ehsan danish, तो फिर ये ढूंढते हैं यूनिवर्सिटी में कि रेहट कहाँ है, यानी कि गाय भैंस चराने वाली जगह कहाँ है। चारों तरफ देखते हैं, चारों तरफ देखते हैं, तो इनको रेहट कहीं दिखाई नहीं देता है, यानी कि गाय भैंस चराने वाली जगह कोई दिखाई कहीं पर भी नहीं दिखाई देती है। तो Ehsan danish बुद्धू मिस्त्री से पूछते हैं कि कहाँ है रेहट, कहाँ है, कहाँ मुझको काम करना है? तो बुद्धू मिस्त्री कहते हैं हाँ आओ आओ, मैं तुमको लेकर चलता हूँ। लेकर जाते हैं ऐसी जगह जहाँ पर एक पेड़ रहता है और उस पेड़ के पास एक कुआं रहता है और उसी कुएं के पास रेहट रहता है। अब यहाँ पर रेहट का वाकई मतलब समझिए कि रेहट कहते किसे हैं। देखिए रेहट जो है ना वो पानी निकालने वाली एक मशीन है, टेक्निक है, जिसके ज़रिए कुएं से पानी निकाली जाती है, ठीक है।
जिसमें मतलब उस रेहट में एक बहुत बड़ा गोल लोहे का चक्की लगा हुआ है, उसमें छोटी छोटी खूंटियाँ लगी हुई हैं और उसी को हाथ और पैर से ढकेल ढकेल कर ऐसे बहुत ही मेहनत के साथ चलाना होता है। बहुत बड़ी गोल एकदम लोहे का चक्का लगा हुआ है उसमें, ठीक है, छोटी छोटी खूंटियाँ, उसको हाथ और पैर से ढकेल ढकेल कर चलाकर और कुएं से पानी निकाला जाता है, ठीक है। उसी को क्या कहते हैं? रेहट कहते हैं। अब ये चीज़ जब Ehsan danish देखे तो उनको झटका लगा, बहुत तेज़ झटका लगा। उनको तो लग रहा था रेहट का मतलब गाय भैंस चराने वाली कोई जगह। अब ये जब देखे थे कि इतना मेहनत वाला काम है, लोहे का इतना बड़ा गोल चक्का है और उसको हाथ पैर से ढकेल ढकेल कर चलाना है और पानी निकालना है, उनको बहुत तेज़ झटका लगा, शॉक्ड हो गए थे। अब ये ना भी नहीं कह सकते थे क्योंकि बुद्धू मिस्त्री पहले ही पूछे थे कि अगर तुम नहीं करना चाहते हो तो पहले ही बता दो, मैं दूसरे को रख लूँगा। तो उस वक्त Ehsan danish बोले थे कि नहीं नहीं, किसी और को रखने की ज़रूरत नहीं है, मैं तैयार हूँ, एकदम मुझको डन मारिए बोले थे। तो अब ये ना भी नहीं कह सकते थे। अब यहाँ पर Ehsan danish मायूस हो गए कि इतना मेहनत वाला काम मुझको मिल गया, ठीक है। बुद्धू मिस्त्री बताएं कि देखो तुमको इसी रेहट को चलाकर पानी कुएं से निकालना है और वो जो पानी निकलेगा, जो तुम पानी निकालोगे उसको इस हौज में भरना है। बगल में एक बड़ा सा हौज रहता है, उसी हौज में भरना है और उसी हौज से यूनिवर्सिटी का काम चल रहा होता है, ठीक है। मतलब कि इनको क्या करना था कि रेहट को चलाना था, यानी कि उस चक्के को, गोल जो चक्का लगा हुआ था रेहट में, उसको चलाकर पानी कुएँ से निकालना था उस, और कुएं से पानी निकालकर हौज में भरना था और उस हौज के पानी से यूनिवर्सिटी का सारा काम हो रहा था, ठीक है। पेंट का काम, ईंट धो, धोने का काम, तरह तरह का काम हो रहा था उसी हौज के पानी से। तो तुम्हें हमेशा ये हौज को भरे रखना है। कौन बोल रहे हैं? तो बुद्धू मिस्त्री कह रहे हैं Ehsan danish से। और बुद्धू मिस्त्री बताते हैं कि तुम्हारे जैसा एक और आदमी है जो कि ये काम करता है, तुम दोनों मिलकर ये काम करोगे, अपना समय बांट लेना, कितना कितना घंटा करोगे, उस वो अभी आता ही होगा, तब तक वो शख्स आ ही जाता है, उसका नाम रहता है रत्ता, ठीक है। यानी कि जो वो रेहट चलाने का काम करता है पहले से, उसका नाम क्या रहता है? रत्ता, ठीक है। तो रत्ता एक सीधा साधा खूबसूरत गठीले बदन का नौजवान रहता है, मतलब कि सांवला रंग सांवला ही रहता है लेकिन गठीले बदन का खूबसूरत रहता है। ऐसा होता है ना कि रंग भले ही सांवला हो लेकिन चेहरे का कटिंग जो है ना वो इंसान को खूबसूरत बना देती है। तो उसी तरीके से रत्ता भी था। रत्ता भले ही सांवला था लेकिन सीधा साधा था, खूबसूरत था और गठीले बदन का नौजवान था, चेहरे का कटिंग इसका बहुत अच्छा था, ठीक है। तो वही बात है हुई, मतलब बुद्धू मिस्त्री जो है ना बताएं रत्ता को, रत्ता के बारे में बताएं कि रत्ता आता ही होगा, तब तक रत्ता आ ही गया। तो बोले बुद्धू मिस्त्री बोले रत्ता को, रत्ता ये है Ehsan danish और Ehsan danish ये है रत्ता, आप लोग आज से दोनों जन मिलकर काम करेंगे, ठीक है। तो ये बात कहकर तो बुद्धू मिस्त्री चले गए। उसके बाद से Ehsan danish और रत्ता दोनों जन मिलकर काम करते थे। ये एक दूसरे से काम बांट लिए थे, जैसे कि Ehsan danish एक घंटा रेहट चलाते थे तो रत्ता एक घंटा, ठीक है, यानी कि Ehsan danish एक घंटा रेहट चलाते तो रत्ता आराम करता, और रत्ता एक घंटा रेहट चलाता तो Ehsan danish को जो आराम करने का समय एक घंटा मिलता था वो आराम नहीं करते थे, वो उस वक्त पढ़ाई करते थे। मैं पहले ही आप लोगों को बता चुकी हूँ कि Ehsan danish मजदूरी तो करते थे, लेकिन जो समय मिलता था उसमें वो पढ़ाई करते थे। तो उसी तरीके से रत्ता एक घंटा काम करता तो उस वक्त ये पढ़ाई कर रहे होते, एक घंटा इनको जो समय मिलता था, और जब ये एक घंटा चलाते रहे तो रत्ता आराम करता, इस तरीके से होता था, ठीक है। और इसी तरीके से चलता चलता चला गया, रोज़ ये लोग रेहट चलाया करते थे और देखते ही देखते ये एक दूसरे के बहुत ही पक्के वाले दोस्त बन गए, एकदम घनिष्ठ मित्र बन गए, क्योंकि हर रोज़ यही काम था, साथ में रेहट चलाने का काम करते थे लोग और बातें भी ढेर सारी होती थी, ठीक है। तो बातें करते थे, रेहट चलाते थे और पता भी नहीं चलता था, समय कट जाता था, ठीक है। तो एक दूसरे के घनिष्ठ मित्र बन गए थे ये दोनों जन, Ehsan danish और रत्ता, ठीक है। और यहाँ तक कि रत्ता जो है ना, क्योंकि अब ये दोस्त बन गया था Ehsan danish की, तो Ehsan danish की भावनाओं को समझता था। अब रत्ता क्या करता, Ehsan danish से कहता कि तुम एक काम करो, मैं एक घंटे की जगह दो घंटे रेहट चलाता हूँ, तुम दो घंटे पढ़ाई करो। मतलब कि रत्ता Ehsan danish के जोश जुनून को देखकर, पढ़ाई के जोश जुनून को देखकर ये कहता कि मैं दो घंटे रेहट चलाऊंगा, एक घंटे के बदले दो घंटे चलाऊंगा, लेकिन तुम दो घंटे पढ़ाई करो। तो इस तरीके से रत्ता दो घंटे रेहट चलाता और Ehsan danish दो घंटे पढ़ाई करते, और फिर Ehsan danish एक घंटा चलाते तो एक घंटा रत्ता आराम करता, ठीक है। एक दूसरे से ये घनिष्ठ मित्र बन चुके थे। और उसके बाद से Ehsan danish कभी कभी ये सोचते थे कि रत्ता जो है ना ये राजपूताना ख़ानदान से है, लेकिन पता नहीं इसके घर वालों की, इसके माँ बाप की क्या मजबूरी रही होगी कि इतना मतलब बेकार काम, इतना मेहनत वाला काम पर इसको लगा दिए हैं, पता नहीं इसके माँ बाप की क्या मजबूरी रही होगी। है तो ये राजपूताना ख़ानदान की, लेकिन इतना मेहनत वाला काम कर रहा है, ठीक है। ये कभी कभी Ehsan danish सो, सोचते थे, ठीक है। उसके बाद से क्या हुआ, इसी तरीके से ये दोनों जन रोज़ काम किया करते थे। कभी कभी Ehsan danish पढ़ते पढ़ते सो जाया करते थे और ठेकेदार आता था तो देखता था कि Ehsan danish सोए हुए हैं और रत्ता काम कर रहा है, तो रत्ता से पूछते कि ये सोया क्यों है, तो रत्ता जो है ना बता देता कि वो अभी सोया है, ठीक है, अभी उसका एक घंटा पूरा हुआ तो अभी मैं काम करने लगा, वो अभी सोया हुआ है, ठीक है। इस तरह कह कर टाल देता था, मतलब ठेकेदार को झूठ बोल देता था। ठेकेदार चला जाता था तो Ehsan danish उठते थे तो रत्ता बताता था कि देखो ठेकेदार आया था, तुम सोए थे तो पूछ रहा था कि सोए क्यों हो, मैंने झूठ बोल दिया। Ehsan danish को तो पहली बार इतना मेहनत वाला काम मिला था, हालांकि मेहनत वाला काम करते थे, मजदूरी करते थे, लेकिन वो जो रेहट चलाने का काम था ना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल काम था, बहुत मेहनत लगता था, पैर हाथ से ढकेल ढकेल कर चलाना था, ठीक है। जो गाय भैंस काम करती है ना वो काम आदमी कर रहा था, सोचिए। तो वही बात है। तो Ehsan danish इतना मेहनत कर रहे थे रोज़, हर रोज़ मेहनत किया करते थे, दिन भर थक जाते थे और जब शाम को घर आते थे, रात को घर आते थे तो थकान मिटाने के लिए, थकान दूर करने के लिए अपने शरीर पर तेल की मालिश किया करते थे। खूब मल मल कर तेल लगाते थे और उसके बाद जाकर नहा लेते थे। तब ऐसा लगता था कि उनका बदन जो है ना हवा हो गया है, मतलब ऐसे उनकी सारी थकान दूर हो जाती थी। तो ये हर रोज़ करते थे। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Ehsan danish जो है वो अपनी थकान दूर करने के लिए क्या करते थे। तो रात को आने के बाद मल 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 कर तेल लगाते और उसके बाद से जाकर नहा लिया करते थे। तो इस तरह उनकी थकान दूर हो जाती थी। तो ये काम करते थे। अब देखिए क्या हुआ, इसी तरह तो चलता रहा चलता रहा, ये दोनों जन साथ में काम करते रहे करते रहे। एक दिन क्या हुआ, एक दिन रत्ता काम पर नहीं आया। ठीक है, जब रत्ता काम पर नहीं आया तो रत्ता की जगह आया था मुंशी का लड़का। मुंशी का लड़का काम पर आया था, उस दिन रत्ता नहीं आया। उसके बाद से अगले दिन, मतलब जिस दिन रत्ता नहीं आया उस दिन मुंशी का लड़का आया। और फिर अगले दिन क्या शोर मचा, मतलब उसके अगले दिन शोर मचा कि रत्ता की मौत हो गई है। दो चार खून के दस्त आए और उसके बाद से उसकी मौत हो गई। जब ये चीज़ पता चली Ehsan danish को, ये खबर मिला, ये न्यूज़ इनको पता चला कि रत्ता की मौत हो गई, तो इनको बहुत तेज़ झटका लगा। शॉक्ड हो गए थे ये, क्योंकि ये अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते थे कि रत्ता की मौत भी हो सकती है। रत्ता जो कि खूबसूरत गठीले बदन का नौजवान था, हट्टा कट्टा था, अभी वो नौजवान था, उसकी मौत ये मतलब सपने में भी नहीं सोच सकते थे, ये अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते थे। और जब ये खबर सुने थे तो अजीब सा इनके साथ हुआ, मतलब आँख से आंसू टपक पड़े इनके। वो सारे पल याद आने लगे, खुशी और गम के पल याद आने लगे जो ये रत्ता के साथ बिताए थे। एक दूसरे के घनिष्ठ मित्र हो चुके थे ना, हंस खेल कर एक दूसरे के साथ रहा करते थे, अपनी पर्सनल बातें भी शेयर करते थे। ठीक है, एक रत्ता ही था जो कि Ehsan danish की भावनाओं को समझता था। तो वो सारे पल याद आने लगे, वो सारे मोमेंट याद आने लगे जो Ehsan danish अपने दोस्त रत्ता के साथ बिताए थे। उनकी आंख से आंसू टपक पड़े। यही होता है जब अंदाज़ा भी हम नहीं लगा सकते हैं कि ये चीज़ भी हो सकता है, जब वो चीज़ हम लोगों के साथ हो जाती है ना तो बहुत तकलीफ़ होता है, बहुत दर्द होता है, जिसका हम लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं, वो जब लाइफ में हो जाता है। और वही चीज़ हुआ था Ehsan danish के साथ। ये भी नहीं अंदाज़ा लगा सकते थे कि रत्ता के साथ ऐसा हो सकता है, उसकी मौत भी हो सकती है। ठीक है, उसके बाद से Ehsan danish अब चुपचाप रहा करते थे। रत्ता की जगह जो है ना मुंशी का लड़का काम पर आया करता था। अब मुंशी के लड़के से ये बोलते नहीं थे, उतना बातचीत नहीं करते थे, वो चुपचाप रेहट चलाता, ये भी चुपचाप अपना रेहट चलाते, उतना बात नहीं होता, एकदम उदास रहते थे, चुपचाप रहते थे। ठीक है, इसी तरीके से काम करते रहें करते रहें करते रहें। कुछ दिनों के बाद जो है ना मुंशी का लड़का भी आना छोड़ दिया काम पर, क्योंकि पता चला कि मुंशी के लड़के के भी खून के दस्त आने स्टार्ट हो चुके हैं।
ठीक है। और इस तरीके से पूरे गांव में ये शोर मच गया कि रेहट पर जो काम किया जा रहा है ना, रेहट चलाने का जो काम है वो बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि रेहट चलाने की वजह से ही खून के दस्त आ रहे हैं। पूरा चारों तरफ शोर मच गया, कोई रेहट पर काम करने ना जाए, रेहट कोई ना चलाए, रेहट चलाने का कोई काम ना करे, ठीक है। इस तरीके से चारों तरफ पूरे गांव में शोर मच चुका था। और मुंशी का लड़का भी काम करना छोड़ दिया था, क्योंकि उसको भी लग रहा था कि रेहट चलाने से ही खून के दस्त आ रहे हैं। तो इस तरीके से बेचारे Ehsan danish ही अकेले रेहट चलाते थे, ठीक है। जो ठेकेदार था वो आकर बोला कि एक काम करो, मैं तुमको बारह आने देता हूँ, तुम जो मैं एक आदमी को रखता हूँ उसका काम तुम ही कर दो, तुम डबल ले लेना मुझसे पैसा, चौबीस आने ले लेना। तो Ehsan danish बोले ठीक है, मैं काम करूँगा, सुबह से लेकर शाम तक काम करूँगा, चौबीस आने दे दीजिएगा। मान गए। और Ehsan danish जो है ना रेहट चलाने का काम करते थे। सोचिए, ये खुद रेहट चलाने का काम किए, इनको खून के दस्त नहीं है, ये सिर्फ अफवाह होती है ना, एक दो घटना सेम हो जाती है ना तो लोगों को लगता है कि मतलब वो गलत अपने अंदर गलत ख्यालात बैठा लेते हैं। खुद Ehsan danish अकेले रेहट चलाने लगे, अब उतना मेहनत वाला काम खुद करने लगे, तो इनको कुछ नहीं हुआ। तो वही बात है, ये रेहट चलाने का काम किए और जब वहाँ पर मतलब जल्द ही यूनिवर्सिटी का काम भी ख़त्म हो गया, उसके बाद से ये राजमिस्त्री अकबर के साथ काम करने लग गए। राजमिस्त्री अकबर नाम है उनका, तो राजमिस्त्री अकबर के साथ ये काम करने लगे। उसके बाद से ये भी याद रखिएगा, Ehsan danish भी राजमिस्त्री का काम किए थे। और उसके बाद से कुछ साल बीत गए। कुछ सालों के बाद उसी यूनिवर्सिटी में, जो लाहौर यूनिवर्सिटी था, जिसमें Ehsan danish ईंट ढोने का और उसके बाद से रेहट चलाने का काम किए थे, उसी यूनिवर्सिटी में एज अ ये एग्ज़ामिनर के तौर पर एंट्री मारे। कुछ सालों के बाद, बहुत साल बीत गए ना, तो कुछ सालों के बाद Ehsan danish जो है ना उसी लाहौर यूनिवर्सिटी में एग्ज़ामिनर के तौर पर, परीक्षक के तौर पर मुआयना करने के लिए आए थे। जब एंट्री मारे ना, इनका धांसू एंट्री हुआ, और जब एंट्री किए तो सभी लोग देख रहे थे, लग रहा है Ehsan danish है, Ehsan danish तो है ही है, लोग शक में थे कि लग रहा है Ehsan danish है, ठीक है। जब सभी लोग इकट्ठा हो गए और पूछे आप Ehsan danish ही हैं ना, तो दानिश Ehsan danish बोले कि जी मैं Ehsan danish ही हूँ। वही रेहट पर काम करने वाला मजदूर, जो कि बहुत पहले इसी यूनिवर्सिटी जब ये बन रही थी मैं काम किया था, मजदूरी का काम, और आज मैं एग्ज़ामिनर के तौर पर आया हूँ। सभी लोग शॉक्ड हो गए थे, इतना धमाकेदार एंट्री किए थे Ehsan danish university में। सोचिए, ये होता है पढ़ाई का जुनून। तो यही चीज़ मैं आप सभी लोगों को भी समझाती हूँ कि आप लोग भी मेहनत करें। इस Ehsan danish जिस तरह से चुपचाप मेहनत किए थे, उसी तरीके से आप भी अपने आप में एकदम शांत हो जाइए, मतलब कि खामोशी से मेहनत कीजिए, ज़्यादा किसी से बात करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग भी एकदम चुपचाप मेहनत कीजिए खामोशी से। उसके बाद से जब आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा तो चारों तरफ तो शोर ही मच जाएगा ना। कहा नहीं जाता है कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी शोर मचा दे, यानी कि अगर आप लोग खामे खामोशी से आज मेहनत कर लेते हैं, चुपचाप मेहनत करते हैं, ठीक है, तो कल जब आप कामयाब हो जाएंगे तो आपकी कामयाबी शोर मचा देगी, ठीक है। तो फाइनली ये चैप्टर कंप्लीट हो गया Khudnawisht में। आप लोगों को ये जो Khudnawisht है Ehsan danish की, इसमें जो कुछ भी बातें बताए थे Ehsan danish, वो मैं आप लोगों को शॉर्ट कॉट में ही बता दी। पूरा इस Khudnawisht को हम लोग कहानी के तौर पर समझ लिए। I hope आप लोगों को ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक तो बनता है, कमेंट बॉक्स में लिख कर भी बता दीजिएगा कि हाँ आप लोगों को चैप्टर पूरी कहानी कैसी लगी और चैप्टर समझ में आया कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा। और लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दीजिए वीडियो को, और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।